Welcome back clean news. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप MP के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम तीन हजार है, उम्मीद करते हैं कि आप इसे पूरा करेंगे। मध्य प्रदेश में हिंदी में होगी चिकित्सा की पढ़ाई, मंत्री विश्वास सारंग ने की घोषणा। हिंदी दिवस के मौके पर मंगलवार को प्रदेश सरकार की ओर से एक बड़ी घोषणा की गई। प्रदेश में अब चिकित्सा छात्रों को हिंदी में पढ़ाया जाएगा। मेडिकल का पूरा पाठ्यक्रम हिंदी में होगा। प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने इस आशय की घोषणा की। उन्होंने प्रदेशवासियों को हिंदी दिवस की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि हम जल्द से जल्द एक कमेटी का निर्माण कर रहे हैं और हम ये सुनिश्चित करेंगे कि मेडिकल एजुकेशन का पाठ्यक्रम हिंदी में भी शुरू करें। अनुसूचित जाति के हितग्राहियों को अक्टूबर में भोपाल में मिलेगा निःशुल्क पशुपालन प्रशिक्षण। पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा अनुसूचित जाति के हितग्राहियों के लिए राज्य पशुपालन प्रशिक्षण संस्थान भोपाल में अक्टूबर 2021 में निःशुल्क तीन दिवसीय आवासीय प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। पहले दो दिन सैद्धांतिक और अंतिम दिन व्यावहारिक प्रशिक्षण दिया जाएगा। ये प्रशिक्षण गौ, भैंस, बकरी, मुर्गी और सूकर पालन में दिया जाएगा। संचालक पशुपालन डॉक्टर आर के मेहिया ने बताया कि अनुसूचित जाति उपयोजना विशेष केंद्रीय सहायता मद में आयोजित होने वाले इस प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्देश्य अनुसूचित जाति के लोगों का पशुपालन में कौशल विकास कर आय के बेहतर विकल्प के लिए तैयार करना है। मध्य प्रदेश के कॉलेज आज बुधवार से खुलेंगे। टीकाकरण प्रमाण पत्र जमा कराना होगा अनिवार्य। प्रदेश के कॉलेजेस में आज बुधवार से कक्षाएं संचालित की जाएंगी। इस संबंध में उच्च शिक्षा विभाग ने निर्देश जारी कर दिए। कॉलेजेस में प्रोफेसर व स्टाफ शत प्रतिशत और विद्यार्थियों की पचास फीसदी उपस्थिति होगी। इसके अलावा हर किसी के लिए टीकाकरण प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा। शिवराज कैबिनेट की बैठक में अहम फैसले, तीन दिन में निपटानी होगी सीएम हेल्पलाइन की फाइल। भोपाल में हुई शिवराज कैबिनेट की बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लगी। कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी मंत्रियों को जिम्मेदारी देते हुए कहा कि सभी मंत्रियों को कम से कम एक दिन अपने प्रभार वाले जिलों में जनदर्शन कार्यक्रम करना होगा। सीएम शिवराज ने खुद भी जनदर्शन कार्यक्रम शुरू किया है। इसके साथ ही कैबिनेट की बैठक में भी ये तय किया गया कि कोरोना की वजह से बंद हुए जनसुनवाई कार्यक्रम को फिर से शुरू किया जाएगा। MP में बीस सितंबर से शुरू होगी एक से पांचवीं तक की कक्षाएं। कोरोना की दूसरी लहर के बाद MP क्लास छह से बारहवीं तक की कक्षाएं लग रही हैं। इन कक्षाओं में पचास फीसदी छात्रों की उपस्थिति रहती है। वहीं अब जूनियर सेक्शन को भी खोलने का निर्णय सरकार ने लिया है। MP में क्लास एक से लेकर पांचवीं तक के स्कूल भी बीस सितंबर से खुल जाएंगे। प्राथमिक क्लासेस में अभी छात्रों की उपस्थिति फिफ्टी परसेंट होगी। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है कि प्रदेश में समस्त शासकीय और अशासकीय शालाओं को फिर से प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया है।
MP की फिजा में सांप्रदायिक तनाव फैलाने की साजिश, इंटेलिजेंस ने प्रदेश पुलिस को किया अलर्ट, बारह जिलों पर नजर। मध्य प्रदेश की फिजा में सांप्रदायिक जहर घोलने की साजिश की जा रही है। इस साजिश पर नजर रखने और इसे नाकाम करने के लिए MP इंटेलिजेंस ने प्रदेश पुलिस को अलर्ट किया है। साथ ही जिलों को अतिरिक्त सतर्कता बरतने के निर्देश दिए। सूत्रों के अनुसार इंटेलिजेंस को भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, बुरहानपुर, खंडवा समेत बारह से ज्यादा शहरों में सांप्रदायिक घटना की आशंका के इनपुट मिले हैं। MP पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का अक्टूबर नवंबर में होना मुश्किल। MP पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के आयोजन में और देरी हो सकती है। बताया जा रहा है कि Madhya Pradesh professional examination board अक्टूबर नवंबर माह में बमुश्किल ही इस भर्ती परीक्षा का आयोजन कर पाए। प्रकाशित खबर के मुताबिक जिस एजेंसी के जरिए एमपीपीईबी परीक्षा आयोजित कराती है, अभी उसकी जांच चल रही है। हाल ही में पीईबी ने भर्ती परीक्षाओं में बड़ी गड़बड़ी मिलने के बाद ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी सहित तीन परीक्षाएं रद्द कर दी थीं। उत्तर भारत का देसी गौ भैंस संरक्षण का राष्ट्रीय ब्रीडिंग सेंटर होशंगाबाद जिले के किरतपुर में तैयार। उत्तर भारत के लिए मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के पशु प्रजनन प्रक्षेत्र किरतपुर में नेशनल कामधेनु ब्रीडिंग सेंटर की स्थापना का कार्य पूर्ण हो गया है। केंद्र का उद्देश्य भारतीय गौ भैंस वंशीय नस्लों का संरक्षण और संवर्धन, उत्पाद और उत्पादकता में वृद्धि, आनुवंशिक गुणवत्ता का उन्नयन, प्रमाणित जर्मप्लाज्म का प्रदाय और देसी नस्लों को विलुप्ति से बचाना है। पदोन्नति में आरक्षण मामले में 10 अक्टूबर को आ सकता है सुप्रीम कोर्ट का फैसला। पदोन्नति में आरक्षण के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को सुनवाई हुई, लगभग एक घंटा चली। सुनवाई में मध्य प्रदेश की ओर से विशेष अधिवक्ता मनोज गोरकेला ने पक्ष रखा। सभी पक्षों को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यथास्थिति बरकरार रखने के निर्देश देते हुए सभी पक्षों को दो सप्ताह के भीतर लिखित पक्ष प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। दस अक्टूबर को इस मामले में अंतिम निर्णय आ सकता है। उच्च गुणवत्ता के साथ जल्द पूरा करें मुख्यमंत्री सस्ती दवा दुकान का कार्य। कलेक्टर कलेक्टर डॉक्टर सारांश मित्तर की अध्यक्षता में मंथन सभा कक्ष में साप्ताहिक समय सीमा की बैठक आयोजित की गई। बैठक में उन्होंने मुख्यमंत्री सस्ती दवा कानून योजना के तहत अपूर्ण दुकानों का कार्य उच्च गुणवत्ता के साथ जल्द पूरा कराने के निर्देश दिए। उन्होंने सुपोषण अभियान के तहत किए जा रहे कार्यों की समीक्षा की। कलेक्टर ने कहा कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और मितानिन कुपोषण दूर करने में आधार स्तंभ का कार्य करती है। गाड़ियों में इस्तेमाल के लिए MP में मक्का और चावल से बनेगा इथेनॉल, सरकार ने खोला पिटारा। मध्य प्रदेश में भी अब इथेनॉल बनाया जाएगा। सरकार ने इथेनॉल पॉलिसी को मंजूरी दी है। यहाँ चावल और मक्का से इथेनॉल बनाने की योजना है। इसमें करीब 100 करोड़ के निवेश की संभावना है। शिवराज सरकार ने आज बड़ा फैसला लेते हुए इथेनॉल पॉलिसी को मंजूरी दी। सरकार इथेनॉल उत्पादन करने वाली औद्योगिक इकाइयों को प्रोत्साहन देगी। अभी तक 20 से ज्यादा कंपनी इथेनॉल उत्पादन में आगे आई हैं। इसमें खास ये होगा कि इथेनॉल उत्पादन में इकाइयां 100 करोड़ रुपए लगाएंगी तो उन्हें सात साल में लगभग 60 करोड़ रुपए इथेनॉल कार वापस करेगी।
गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा, एमपी में कोरोना नियंत्रण में 24 घंटे में आए सात नए केस। गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि मध्य प्रदेश में कोरोना लगभग नियंत्रण में है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के सिर्फ़ सात नए केस आए, जबकि 18 लोग स्वस्थ हुए हैं। प्रदेश में कुल एक्टिव केस 140 और रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव साठ प्रतिशत है। प्रदेश में सोमवार को कोरोना के तिरसठ टेस्ट हुए। देश में कोविड वैक्सीनेशन का आंकड़ा पिछहत्तर करोड़ के पार पहुँच गया। मध्य प्रदेश में जारी रहेगा झमाझम का दौर, छह जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट। वर्तमान में अलग अलग स्थानों पर बने चार शक्तिशाली वेदर सिस्टम के असर से मंगलवार से मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश का सिलसिला शुरू होने की संभावना है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक अच्छी बारिश का दौर दो तीन दिन तक बना रह सकता है। इससे सितंबर माह में प्रदेश में बारिश का कोटा पूरा होने की भी उम्मीद है। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी इंदौर में ग्यारह हज़ार करोड़ की परियोजनाओं का करेंगे लोकार्पण। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी 16 सितंबर 2021 को इंदौर स्थित ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में लगभग 11,000 करोड़ रुपए की लागत की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का भूमि पूजन और लोकार्पण करेंगे। कार्यक्रम की अध्यक्षता मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan करेंगे। लोक निर्माण मंत्री श्री गोपाल भार्गव और लोक निर्माण राज्य मंत्री सुरेश धाकड़ भी मौजूद रहेंगे। खुशहाल बुढ़ापे के लिए इस स्कीम में कम निवेश में पा सकते हैं दस हज़ार रुपए पेंशन। असंगठित क्षेत्र के लोगों के लिए शुरू की गई सामाजिक सुरक्षा योजना, अटल पेंशन योजना शादीशुदा लोगों के लिए शानदार स्कीम है। अगर आप अपने बुढ़ापे को लेकर चिंतित हैं तो फिर अटल पेंशन योजना आर्थिक तौर पर बुढ़ापे में आपका सहारा बन सकता है। इस सरकारी पेंशन स्कीम से देश भर में अब तक साढ़े तीन करोड़ से अधिक लोग जुड़ चुके हैं। इस स्कीम में पति और पत्नी अलग अलग अकाउंट खोलकर बुढ़ापे में हर महीने दस हज़ार रुपए की पेंशन हासिल कर सकते हैं। जबलपुर में कूलर चलाने पर प्रशासन ने लगाई रोक, इंदौर में भी बड़ा प्रकोप। मध्य प्रदेश में डेंगू का कहर इन दिनों बढ़ गया है। इंदौर, भोपाल और जबलपुर जैसे अहम शहरों में केसेस की संख्या सौ के पार पहुँच गई। इस बीच जबलपुर में प्रशासन ने एक महीने के लिए कूलर्स के इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। जबलपुर नगर निगम की ओर से आम लोगों को आदेश जारी कर दिया गया कि वे अगले एक महीने तक कूलर के इस्तेमाल से बचें। एयरपोर्ट पर दिसंबर 2022 तक तैयार होगा एयर कार्गो टर्मिनल, तिहत्तर हज़ार टन होगी सालाना क्षमता। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने इंदौर व भोपाल एयरपोर्ट पर चल रही घरेलू एयर कार्गो क्षमता में बढ़ोतरी करते हुए नए टर्मिनल बनाने की कार्य योजना बनाई है। नया टर्मिनल बनने के बाद इंदौर की क्षमता वर्तमान क्षमता से साढ़े चार गुना होकर तिहत्तर हज़ार टन सालाना हो जाएगी। मंत्रालय ने इसे दिसंबर 22 तक तैयार करने का लक्ष्य रखा है। विभाग द्वारा योजना की रूपरेखा जारी की गई। जानकारी के अनुसार इंदौर एयरपोर्ट से अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू हवाई कार्गो दोनों को संभालने की सुविधा है। यह पुनर्निर्मित निर्यात एयर कार्गो टर्मिनल एक हज़ार एक सौ छियासठ वर्ग मीटर क्षेत्र में विकसित किया गया है। रेलवे फिर से शुरू कर रहा ये सुविधा, लाखों यात्रियों को होगा फ़ायदा। रतलाम रेल मंडल के यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर है। लंबे समय से प्रतिदिन अप डाउन करने वाले रेल यात्री ट्रेन में मासिक पास की सुविधा शुरू करने की मांग कर रहे थे, जिसे अब रेलवे की तरफ़ से मंजूर कर लिया गया है। करीब अठारह महीने बाद रेलवे ने कोरोना काल से बाहर आते हुए पश्चिम रेलवे की अट्ठावन व रेल मंडल की कुल आठ ट्रेन में मासिक पास सेवा सुविधा देने के प्रस्ताव को मंजूर कर लिया। पंद्रह सितंबर से इन ट्रेन में मासिक पास सेवा शुरू की जा रही है।
अटल पेंशन योजना में समय से पहले पैसा निकालना होगा आसान, पीएफआरडीए नियमों को करेगा आसान। पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण ने ग्राहकों के हित को ध्यान में रखते हुए तुरंत बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन की सुविधा शुरू करने का प्रस्ताव दिया। बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन जल्द होने से अटल पेंशन योजना से एग्जिट जल्द कर पाएंगे और ब्याज भी जल्द प्रोसेस हो पाएगा। अटल पेंशन योजना भारत सरकार की प्रमुख सामाजिक सुरक्षा योजनाओं में से एक है। इसे पीएफआरडीए द्वारा बैंकों और डाक विभाग के माध्यम से चलाया जाता है। ये योजना 60 वर्ष की आयु तक पहुंचने के बाद लाभार्थी भारतीय नागरिकों को गारंटीड पेंशन लाभ देती है। आवास मिलने में हो रही परेशानी होगी दूर। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बेघर लोगों को घर दिया जाता है, लेकिन कई बार लोगों की इसे लेकर अलग अलग शिकायतें रहती हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि वे इन्हें लेकर किसके पास जाएं, कौन संबंधित व्यक्ति है जो उनकी समस्याओं का निपटारा करेगा। दरअसल आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों को घर दिलाने के लिए साल 2015 में प्रधानमंत्री आवास योजना शुरू की गई थी। इसका लक्ष्य साल 2022 तक हर व्यक्ति को अपना घर उपलब्ध करवाना है। झुग्गी झोपड़ी कच्चे मकानों में रहने वाले लोगों को सरकार आवास बनाकर देती है। रेलवे में आरआरबी ग्रुप डी तहत किया गया था सरकारी नौकरी के लिए आवेदन, एडमिट कार्ड पर अपडेट जल्द। रेलवे में सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करने वालों के लिए रेलवे रिक्रूटमेंट सेल जल्द ही एडमिट कार्ड जारी कर सकता है। दरअसल आरआरबी ग्रुप डी के तहत आरआरसी भर्ती कर रहा है। इस भर्ती प्रक्रिया से एक लाख से ज्यादा पदों पर भर्ती होनी है। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए सबसे पहले रेलवे एग्जाम का शेड्यूल जारी किया जाएगा और इसके साथ ही एडमिट कार्ड की डिटेल्स चेक करने का लिंक एक्टिवेट किया जाएगा। उसमें पता चल जाएगा कि किसका एग्जाम कब होना है। अतः 450 प्लस इलेक्ट्रिक स्कूटर की कीमत में हुई भारी कटौती, जाने अब इसके लिए चुकानी पड़ेगी कितनी रकम। इलेक्ट्रिक स्कूटर की कीमत में संशोधन के बाद चौबीस हजार रुपए तक की कमी आई है, जो भारत में अधिकांश बारह फाइव सीसी इंजन स्कूटर्स की तुलना में कम है। भारतीय इलेक्ट्रिक दुपहिया निर्माता एथर एनर्जी ने घोषणा की है कि उसके साढ़े चार सौ प्लस स्कूटर्स की कीमत महाराष्ट्र में लगभग बीस प्रतिशत कम हो गई। ईवी निर्माता ने कहा कि राज्य की ईवी सब्सिडी को साढ़े चार सौ प्लस कीमत में जोड़ने के बाद ग्राहकों को अब एक नए इलेक्ट्रिक स्कूटर में सवारी करने के लिए लगभग चौबीस हजार रुपए कम भुगतान करना होगा। आईटीआर फाइल करने की तारीख बढ़ी, लेकिन ब्याज पर कोई राहत नहीं। आयकर विभाग ने अपने नए पोर्टल में दिक्कत को देखते हुए रिटर्न की तारीख को बढ़ाकर इकतीस दिसंबर जरूर कर दिया, लेकिन देरी से भरे जाने वाले रिटर्न पर लगने वाले ब्याज में कोई राहत नहीं दी। इस बाबत आयकर विभाग ने स्पष्टीकरण दिया है। आयकर विभाग ने कहा कि इकतीस जुलाई की समय सीमा के बाद भरे जाने वाले आयकर रिटर्न पर लगने वाले ब्याज की वसूली जारी रखेगा। इस संदर्भ में आयकर विभाग के अधिकारियों का कहना है कि कर भुगतान नेट बैंकिंग के जरिए किया जाना है और इसके लिए करदाता को ई फाइलिंग पोर्टल के इस्तेमाल की जरूरत नहीं है।
अगर आपके पास है बैंक ऑफ इंडिया का ये खाता तो फ्री में मिलेगा एक करोड़ रुपए का फायदा। बैंक ऑफ इंडिया ने खास स्कीम लॉन्च की है। ये स्कीम सरकारी कर्मचारियों के लिए है। बैंक सरकारी कर्मचारियों के लिए सैलरी प्लस अकाउंट स्कीम लेकर आया है। सैलरी प्लस अकाउंट स्कीम के तहत कर्मचारियों को फ्री में एक करोड़ रुपए तक एयर एक्सीडेंटल बेनिफिट्स मिल सकते हैं। इसकी जानकारी बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी आधिकारिक ट्वीट कर दी। बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मुताबिक बैंक इस स्कीम के तहत तीन तरह की सैलरी अकाउंट की सुविधा दे रहा है। मध्य प्रदेश में होमगार्ड जवानों की समस्याओं के निराकरण के लिए बनेगी समिति। होमगार्ड जवानों की समस्याओं के निराकरण के लिए समिति का गठन किया जाएगा। इसमें गृह मंत्री, अपर मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक होमगार्ड और वित्त विभाग के अधिकारी शामिल रहेंगे। त्योहारों के मद्देनजर विशेष सतर्कता बरती जाए। गणेश नवदुर्गा मूर्ति विसर्जन स्थलों के आसपास तैराक और कर्मचारियों की तैनाती की जाए। बताया गया कि होमगार्ड जवानों ने हाल ही में बाढ़ आपदा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। आपने अभी तक Cleannews MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।